जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 27 अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में करेन्ट अफेयर्स की क्विज है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया दोस्तों, उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ बनाए हो, आप उसको बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ताकि आपको इसी तरह की वीडियोज़ डेली मिलती रहे मॉर्निंग में। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, इस वीडियो को शेयर कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, सेहल वर्क जेवड़े को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों, सेहल वर्क जेवड़े को इथियोपिया की, ठीक है, इथियोपिया की पहली महिला प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दें कि इथियोपिया ने अपनी पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में राजनयिक सहले वर्क जेवड़े को नियुक्त किया है। ठीक है, सेहल वर्क जेवड़े को नियुक्त किया है और राष्ट्रपति की स्थिति देश में काफ़ी हद तक औपचारिक है। आपको बता दें कि इथियोपियाई सांसदों द्वारा एक सर्वसम्मति वोट के माध्यम से जेवड़े को नियुक्त किया गया था और ये जो है तो मुलाटू तोसेमे विर्त का स्थान लेंगी। किसका? मुलाटू तेशोमे विर्तु का स्थान लेंगी और उनकी नियुक्ति से पहले अफ्रीकी संघ में संयुक्त राष्ट्र के शीर्ष अधिकारी के रूप में सेवा कर रही थी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही इथोपिया की, तो इथियोपिया के बारे में आपको बता दें कि राजधानी क्या है यहाँ की। राजधानी है अदीस अबाबा। इथोपिया की राजधानी क्या है? अदीस अबाबा और मुद्रा है इथोपियाई बियर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही पहली महिला राष्ट्रपति के बारे में, तो आपको एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे कि विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी। दोस्तों, विश्व की पहली महिला राष्ट्रपति थी, प्रथम महिला राष्ट्रपति मारिया एस्टेला पैरो। किस देश की थी ये भी आपको याद रखना है, अर्जेंटीना की पहली महिला राष्ट्रपति थी ये, विश्व की पहली महिला राष्ट्रपति। ठीक है, मारिया एस्टेला पैरो। ठीक है, और बात करें अगर विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री, यहाँ पे आपके मन में सवाल आ रहा होगा विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, तो वो थी श्री माओ भंडारनायके, जो कि श्रीलंका की थी। ठीक है, श्री माओ भंडारनायके श्रीलंका की विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी, जबकि प्रथम महिला राष्ट्रपति मारिया एस्टेला पैरो। और आपको बता दें कि जर्मनी की प्रथम महिला चांसलर कौन है? एंजेला मार्केल। ठीक है, जर्मनी की प्रथम महिला चांसलर है एंजेला मार्केल, तो ये भी आपको याद रखना है। और इंग्लैंड की प्रथम महिला प्राइम मिनिस्टर कौन थी? मार्गरेट थैचर। ठीक है, इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी मार्गरेट थैचर। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। उसके अलावा भारत की बात करें दोस्तों, तो भारत में प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? आप सबको पता ही प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी और प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी, ठीक है। ये फैक्ट आपको याद रखना है। दो ये उसके अलावा अगर पुरुषों में बात करें तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? दोस्तों भारत के पहले राष्ट्रपति आप सबको पता ही थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, 1950 से 62 तक लगातार थे। और प्रथम उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और प्राइम मिनिस्टर तो आप सबको पता ही है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे, ठीक है। तो सेहल वर्क जेबड़े को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? ये है इथोपिया की, ठीक है। ये आपको जरूर याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगामी एग्जाम्स में जरूर पूछा जाएगा। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगा दोस्तों, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें दक्षिण सूडान की, दक्षिण सूडान 2011 में सूडान से अलग होकर नया देश बना था। दक्षिण सूडान उत्तर पूर्वी अफ्रीका में स्थित एक देश है, ठीक है। और दक्षिण, दक्षिण सूडान की राजधानी है जूबा। बात करें दोस्तों यहाँ पे अगर जापान की, तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान का प्राचीन नाम क्या था? निप्पन था। और जापान जो है दोस्तों चार प्राय बड़े द्वीपों का देश कहा जाता है। यही चार द्वीप है, होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू तथा क्यूशु। जापान को सूर्योदय का देश भी कहते हैं। और जापान के जो प्राइम मिनिस्टर वर्तमान में वो है शिंजो आबे, याद रखिएगा। एशिया का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? जापान, ठीक है। एशिया में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला जापान है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको याद रखना है। अभी हाल ही में दोस्तों, अभी हाल ही में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था जापान भारत को लेकर, धर्म गार्जियन 2018, भारत और जापान के बीच मिजोरम में होगा, ठीक है। ये तो ये आपको भी याद रखना है। श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका की जो कॉमर्शियल राजधानी है कोलंबो और एडमिनिस्ट्रेटिव राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे और प्रेसिडेंट है रानिल विक्रम सिंघे, ठीक है। वर्तमान प्रेसिडेंट है श्रीलंका के रानिल विक्रम सिंघे। ये आपको फैक्ट याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नाटो का सबसे बड़ा सैनिक युद्धाभ्यास कहाँ शुरू हुआ है? दोस्तों नाटो का, नाटो क्या है ये? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, North Atlantic Treaty Organization N A T O. NATO का सबसे बड़ा सैनिक युद्धाभ्यास कहाँ शुरू हुआ है? नॉर्वे में, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे हम बता दें कि नॉर्वे उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो का शीत युद्ध के बाद सबसे बड़ा सैनिक युद्धाभ्यास नॉर्वे में शुरू हो चुका है। रूस जो नॉर्वे के साथ सीमा साझा करता है को ट्राइजेंट जूनचर 2018 ड्रिल पर नाटो ने बताया था और इसे मॉनिटर करने के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन मॉस्को अभी भी अभ्यास से नाराज है, ठीक है, रूस। दोस्तों आपको बता दें कि युद्धाभ्यास सभी 29 नाटो सहयोगियों के साथ साथ भागीदारों फिनलैंड और स्वीडन के साथ साथ पचास हज़ार कर्मियों के एक साथ लाता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है नाटो की यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की। नाटो के बारे में आपको सारे फैक्ट पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है। सबसे पहले full form North Atlantic Treaty Organization, इसकी स्थापना हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। नाटो की स्थापना कब हुई थी? चार अप्रैल उन्नीस सौ नाइनटीन में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे जरूर याद रखिएगा नाटो का। नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में, ठीक है, ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, मुख्यालय है। और वर्तमान में जो सेक्रेटरी जनरल है नाटो के वो हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। जेंस स्टोल्टेनबर्ग वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल हैं। और नाटो में वर्तमान में कितने कंट्रीज़ हैं, कितने सदस्य देश हैं? 29। ये जरूर याद रखिएगा 29। तो ये भी चर्चित है, ये करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन है, तो आपसे नाटो के बारे में सारी जानकारी पता होना चाहिए। तो नाटो का सबसे बड़ा सैनिक युद्धाभ्यास कहाँ शुरू हुआ है? नॉर्वे में शुरू हो गया है, ठीक है। और ये नाटो का उद्देश्य क्या है? परस्पर सैनिक शक्ति संतुलन बनाए रखना, ठीक है दोस्तों। तो ये फैक्ट आपको जरूर याद रखना है, हर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आपसे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पूजा ढांडा ने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? दोस्तों पूजा ढांडा ने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में जीत लिया है, इसमें कांस्य पदक, ठीक है, यानी ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। देखिए आपको बता दें कुश्ती विश्व चैंपियनशिप में पूजा ढांडा ने बुडापेस्ट हंगरी में महिलाओं की फ्री स्टाइल में 57 किलो वजन वर्ग में, ठीक है, यहाँ पे याद रखना संतावन किलो वजन वर्ग में कांस्य पदक जीता है। और ढांडा ने नॉर्वे की ग्रेस वुलेन को 10-7 से पराजित किया है, ठीक है, नॉर्वे की ग्रेस वुलेन को पराजित किया है। और 2018 चैंपियनशिप में भारत का दूसरा पदक था। आपको बता दें पूजा से पहले केवल तीन भारतीय महिला ग्रेपलर्स अलका तोमर, गीता फोगाट और बबीता फोगाट ने विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था, ठीक है दोस्तों। तो पूजा ढांडा ने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? ये जीत लिया कांस्य पदक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस देश ने सी ए पी ए एम, इसका फुल फॉर्म क्या है? Commonwealth Association for Public Administration, ठीक है, Commonwealth Association for Public Administration and Management इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। तो इसका पुरस्कार कौन सा देश ने जीत लिया है? ये जीता है इंडिया ने, ठीक है, भारत। देखिए आपको बता दें कि भारत ने Commonwealth Association for Public Administration and Management award दो अठारह जीत लिया है। प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग, कार्मिक मंत्रालय, लोक शिकायतें और पेंशन का एक संस्थान सदस्य है। आपको बता दें कि जॉर्ज टाउन गुयाना में आयोजित वार्षिक काम सदस्यों की बैठक में पुरस्कारों की घोषणा की गई थी, ठीक है दोस्तों। आपको बता दें कि उन्नावयन वांका नामक महल बिहार जिला बिहार राज्य के प्रौद्योगिकी का उपयोग करने वाली शिक्षा को पुनर्वितरण पुनर्वितरण श्रेणी इनोवेशन इंक्यूबेशन के तहत सम्मानित किया गया है। इसके अलावा कर्नाटक सरकार के सहयोग विभाग से एकीकृत कृषि बाजार नामक एक अन्य पहल को भी लोक सेवा प्रबंधन में अभिनव श्रेणी के तहत चुना गया है, ठीक है दोस्तों। तो इससे पहले जो C A P M award दो अठारह के लिए कुल स्वर्ण पदक पुरस्कार भी दिया गया है। तो यहाँ पे आपको इसका फुल फॉर्म पता याद होना चाहिए, सी ए पी एम का फुल फॉर्म क्या है? Commonwealth Association for Public Administration and Management, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आपको बता दें कि दोस्तों ये जो C P C A P M है उन्नीस सौ अंठानवे से दुई सालाना अपने अंतर्राष्ट्रीय नवाचार पुरस्कार कार्यक्रम की घोषणा करता है, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट जरूर याद करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सौर बाजार कौन सा देश बन गया है? तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये इंडिया, ठीक है, इंडिया बन गया। देखिए आपको बता दें, मार्कॉम कम्युनिकेशन इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने कैलेंडर वर्ष 2018 में पहले छमाही के दौरान दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सौर बाजार के रूप में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए 4.9 जी डब्ल्यू सौर ऊर्जा स्थापित किया है। आपको बता दें कि रिपोर्ट के मुताबिक चीन सूची में सबसे ऊपर है, ठीक है, चाइना नंबर वन पे है, सेकंड नंबर पर है इंडिया। और पहली छमाही के अंत तक स्थापित क्षमता के मामले में कुल संचाई प्रतिष्ठानों और शीर्ष इंस्टॉलर के मामले में अदानी सबसे बड़ा प्रोजेक्ट डेवलपर बने रहे। ठीक है दोस्तों, तो एक रिपोर्ट के मुताबिक यानी मॉर्कम कम्युनिकेशन इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बाजार कौन सा बन गया? सौर बाजार इंडिया बन गया है और फर्स्ट नंबर पर है चाइना। फर्स्ट का भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चीन की बात करें तो चीन की राजधानी क्या है दोस्तों? बीजिंग है। चीन के वर्तमान प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। चीन पॉपुलेशन यानी जनसंख्या की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अनुसार कौन सा देश 2024 तक तीसरा सबसे बड़ा विमान बाजार होगा? दोस्तों इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अनुसार 2024 तक तीसरा सबसे बड़ा विमानन बाजार होगा इंडिया। आज इंडिया से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन बन रहे हैं करंट अफेयर्स के, तो याद रखना है। देखिए हवाई यात्रियों की संख्या में वृद्धि के बारे में पूर्वानुमान जारी किया गया है और भारतीय विमानन उद्योग यात्रियों की संख्या के लिहाज से 2024 तक ब्रिटेन को पछाड़कर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा विमानन बाजार बन जाएगा, ठीक है, ब्रिटेन को पछाड़ेगा ये, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं फटाफट। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक शिकायत बॉक्स लॉन्च किया जिसे सी बॉक्स का नाम दिया गया है? ऑप्शन है इसका राइट आंसर है ऑप्शन है महिला बाल विकास मंत्रालय। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने केंद्रीय महिला कर्मचारियों के लिए online platform C box launch किया। इसका इस्तेमाल महिलाएं शिकायत दर्ज करने के लिए कर सकती हैं। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, हाल ही में भारत ने किस पड़ोसी देश के साथ जलमार्ग संपर्क बढ़ाने के लिए भारत ने तीन समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर इसका ऑप्शन है बांग्लादेश के साथ, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि भारत और बांग्लादेश ने 25 अक्टूबर 2018 को व्यापार और जहाज़ों के आवागमन के लिए दोनों देशों के बीच अंतर्देशीय तथा तटीय जलमार्ग संपर्क बढ़ाने के संबंध में महत्वपूर्ण समझौते किए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारतीय रेल द्वारा तैयार की गई बिना इंजन की रेल का क्या नाम रखा गया है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ट्रेन एट्टीन। देखिए भारतीय रेलवे देश की पहली इंजन रहित हाई स्पीड ट्रेन तैयार की है। रेल मंत्रालय द्वारा हाल ही में इस ट्रेन की जानकारी दी गई है। इस ट्रेन का नाम क्या है दोस्तों? ट्रेन एट्टीन रखा गया, ठीक है, ट्रेन एट्टीन। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्री ने रिसर्च संबंधी कार्यों को प्रोत्साहन देने के लिए कितने पोर्टल लॉन्च किए हैं? ऑप्शन है दो पोर्टल। ठीक है, देखिए केंद्रीय मानव विकास संसाधन मंत्री जो है दोस्तों प्रकाश जावड़ेकर ने अकादमिक और अनुसंधान सहयोग प्रबंधन योजना का वेब पोर्टल लॉन्च किया है। जावड़ेकर ने इस अवसर पर दो पोर्टल लॉन्च किए हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन किस देश की मदद से वर्ष 2022 तक पाकिस्तान अपने पहले अंतरिक्ष यात्री को स्पेस भेजेगा? चीन की सहायता से। पाकिस्तान के सूचना मंत्री के अनुसार चीन की मदद से 2022 में पहली बार किसी पाकिस्तान की मदद, पाकिस्तानी को अंतरिक्ष भेजा जाएगा और पाकिस्तानी स्पेस एजेंसी सुपारको और एक चीनी कंपनी के बीच समझौता पर हस्ताक्षर हुए हैं। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर है ऑप्शन बी चीन। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 25 अक्टूबर 2018 को अपने तय समय से दो महीने पहले ही पूरे राज्य में विद्युतीकरण का कार्य पूरा कर लिया है? बिहार, ऑप्शन डी। ठीक है, बिहार ने अपने तय समय से दो महीने पहले ही पूरे राज्य में विद्युतीकरण का कार्य पूरा कर लिया है दोस्तों। और इसके अलावा आपको बता दें कि प्रधानमंत्री सौभाग्य स्कीम के तहत बिहार ने शत प्रतिशत विद्युतीकरण का काम पूरा कर लिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ग्यारहवें ग्लोबल कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन दो अठारह का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? नई दिल्ली में। ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, नई दिल्ली में। देखिए दोस्तों, ग्यारहवें ग्लोबल कृषि शिखर नेतृत्व शिखर सम्मेलन दो अठारह का आयोजन नई दिल्ली में किया जा रहा है। इसकी थीम क्या है? किसानों को बाजार से जोड़ना। ठीक है, थीम क्या, विषय क्या है? किसानों को बाजार से जोड़ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस शहर में आयोजित कृषि कुंभ दो अठारह को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया है? राइट आंसर इसका ऑप्शन ए लखनऊ। ठीक है, देखिए मोदी जी ने लखनऊ में आयोजित कृषि कुंभ दो अठारह के को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया है और प्रधानमंत्री मोदी ने किसानों को भी संबोधित किया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर, जिसका भारत के किस राज्य को विश्व के पहले पूर्ण ऑर्गेनिक राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है? ऑप्शन डी राइट था सिक्किम। सभी सभी स्टूडेंट ने डिटेल में लिखा था और काफ़ी अच्छे से लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या दोस्तों, आज का क्वेश्चन है सीबीआई का अंतरिम निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप डेली की वीडियोस देखते हो तो आपको आंसर पता होगा। प्लीज़ फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखे दोस्तों। साथ ही साथ सीबीआई के बारे में जो मैं आपको सारी जानकारी बताया हूँ वो भी सारे फैक्ट आपको लिखेंगे कि स्थापना कब हुई थी, पहले निदेशक कौन थे, ठीक है, सारी जानकारी आप लिखेंगे।